पूर्वा फालगुनी नक्षत्र में प्रवेश कर जाएंगे और पूरे दिन पूरवा फालगुनी नक्षत्र में ही चलते रहेंगे मघा नक्षत्र के नक्षत्र स्वामी केतु हैं आज के जन्मे जातक सुन्दर, धन्वान, माता पिता के भर्त, स्वाभिमानी और हर सुख सुविधाओं से युक्त होते हैं ऐसे जातक असपस्टवादी, साहसी, मगर भावुक और सिग्र ही क्रोधित हो जाने वाले हर कारे करने में ततपर्ता दिखाने वाले, उच्च अस्तर की आजीविका प्राप्त करने के इच्छुख, गुप्त कारियों में लगे रहने वाले और उच्च भिलासी होते हैं ऐसे जादर खाने पीने के सौकीन मगर चिंता ग्रस्त मना इस्थिती वाले और उन्नती में बार बार बाधाओं के सिकार होते रहने वाले होते हैं जदी सहयोगी लगन रहा सूर्य और केतु की स्थिती अनकूल रही तो पूर्ण सफल होंगे चंदर्मा आज भी सिंगरासी में ही चलते रहेंगे जिसके राशिस्वामी सूर्य देव हैं आज के चंदर्मा पर दोपहर तक केतु के नक्षतर में चलते रहेंगे ततपस्चात सुक्र के नक्षतर में कायम हो जाएंगे जिससे साहस और आत्मिश्वास बना रहेगा हर कारे करने के प्रती तत्परता जाहिर होगी मगर मानसिक व्यगरता हर कारे करने के प्रती जल्दबाजी अपने आपको असुरक्षित महसूस करना और अनावशक भाग दोड भी बना रहेगा आर्थिक इस्थिती अन्कूल रहेगी, बिभागी अधिकारियों की सकारात्मक प्रेणा लाव दिलाने वाली होगी पारिवारिक सुख सवहाद में बिद्धी होगी और साम तक सफल महसूस करेंगे आज का राहुकाल दोपार देड़ बजे से तीन बजे तक लगा रहेगा इस दोरान किसी नए काम या नए अनिवन्द के लिए परहेज करें मेश रासी वाले जात्कों के मन में चल रहे अंतरदंद, उल्तावलापन, मानसिक, उल्थल-कुथल और धमात्मक इस्थित्ती से सामना करना पड़ेगा मगर आपकी कोशिस और आत्मिश्वास से रचनात्मक प्रया सार्तक होंगे साजेदारी सफल रहेगी, आर्थिक लाव सामन रहेगा, सरकारी सहयोग और पारिवारिक प्रेणा में कमी महसूस करेंगे अच्छे कामों में पूझी निवेश और बच्चों के भविसे पर धर्च की संभावना भी वनती है कुछ मामलों में आलस या अवरोध की स्थिती संभावित है दिद्याक्थी उर्जाबान महसूस करेंगे और वयवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अन्पूल रहेगा भावावेश को नियंतित करें और वहां सावधानी से चलाए चंद्रमा ब्रिश रासि से चोथे भाव में चल रहे हैं आपकी सक्रियता और कारी छमता ब्यावसाई को देश के साथ ही खर्जभर ग्रिहस्ति के रचनात्मक कारियों के प्रती भी केंद्रित रहेगी मानसिक रूप से इस्थिव होकर अपने लक्ष को हासिल कर लेंगे बहुत दिख्षमता और प्रबल रिच्चा सकती आपके हर काम में मददगार सावित होंगे नई कार्योजनाओं का प्रस्ताव मिल सकता है साजेदारी सफल रहेगी बिद्यात्यों के लिए आज का दिन सफलता दायक सिद्ध होगा संतान संबंधी चिंता दूर होगी मांगली कारेक्रम के लिए समय अनकूल रहेगा मगर स्वास संबंधी आवसक सावधानी बनाए रखे मिथुन डासे वाले जात्कों के लिए आज का दिन सफ़लता दैक सिद्धों का भावनात्मक लगाव बढ़ेगा, सामाजी प्रतिष्ठा में ब्रिद्धी होगी, ब्यावसाइक पक्षी अनुकूलता बनी रहेगी, सासर सत्ताव अधिकारियों का सहयोग जारी रहेगा, आपके प्रयास और आत्मिश्वास से सवलता संभावित है, संतान संबंधी सुख समाचार मिल सकता है और वयवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अनुकूल गहेगा, करकराशी के जातक मानसिक रूप से खुश और उत्साहित महसूस करेंगे, नकारात्मक विचार और भ्रमात्मक के स्थितिक खत्म होगी, संतान संबंधी चिंता खत्म होगी, और आर्थिक पक्ष अनकूल रहेगा, सिक्षा प्रत्योगिता के छेत्र में सफवता मिलेगी, साजेदारी के कामों में सावधानी अपेक्षित है, सत्रु पक्ष दबा रहेगा, पारिवारिक सुक संतुष की महसूस करेंगे, मगर वा संबंधी सावधानिया रखनी चाहिए, खास तोर से पेट संबंधी मामलों में दिक्कत हो सकती है, द्यावसाइक अनकूलता आर्थिक लाव के लिए प्रेरित करेगी और नय लग्ष निरधारित होंगे, संबंधित मामलों में अचानक यातरा का योग बनता है, आर्थिक निवेश के लिए समय अनकूल है, परिवार में आनंद और खुशी का माहौल बना रहेगा, नीजे संबंध प्रगाड होंगे, वैवाहित मामलों के लिए आजकादी ननकूल रहेगा, घरेलू संसाधनों में ब्रिद्धी होगी और सिक्षा प्रद्योगिता में मेहलत अध संबावित है, चंद्रमा बारहमें भाव में चल रहे हैं, अति आत्मिश्वास महसूस होगा और बात बात पर तर्क करने की प्रवरित्ती बढ़ी रहेगी, मकर ब्यावसाइक मामलों में सुधार का दोर जारी रहेगा, भावित में अपने कारिक्षेतर में सफल रहेंगे, सगारात्मा प्रयास से प्रोननती के असर मिलेंगे, मित्रों वा सहर कर्मियों से अनुकुलता बनी रहेगी, आठिक पक्ष मजबूत रहेगा, धर्म कर्म और मित्रों पर खर्व संभावित है, सिक्षप नक्यों किता में प्रयास जारी रखें और स्वास सम्भधी सावधा तुला राज के जात्मों के वाणी पर संयम आवस्यत है, रुके हुए काम संपन्न होंगे, ब्यावसाई कुछ देशों की पूर्ती में आ रही रुकावटें खत्म होंगी, मगर मन का आंतरदंद आपके कारिष्ट और रुज्यास्तर को प्रभावित कर सकता है, चंद्रमा के अच्छे कामों में विद्य निवेश के लिए सहयोग मिलता जाएगा, मकर ब्यावसाई का नियमित ताएं भी संभावित हैं, नीजी निवेश लावदायक रहेगा, आर्थिक लेंदेन वा महत्पुन कावियातों को ध्यान से पढ़कर उसका निप्टारा करना चाहिए, सं नीजी मामलों में आ रही रुकावटें खत्म होंगी, मन का अंतरदंद कम होगा, उर्जा अस्तर में ब्रिद्धी होगी और कारेच्छेगर के विकास और उत्थान की मान सिक्ता बनी रहेगी, सरकारी काम का अज पूरे होंगे और अजिकारीयों का सहयोग मिलता रहेगा, नवीन कारी वजनाव और साजेदारी के लिए समय अनकूल है, अपनी क्रिया सिल्ता को हर हाल में बनाए रखें, सिक्षा प्रतियोगता में मेहनत करनी पड़ेगी, आर्थिक पक्ष सामान रहेगा, पारिवारिक गायत की पूर्ती होगी, नीजी निवेश के लिए आज का अनकूल रहेगा और वयवाहिक मामले फलिगूत होंगे, धनूरासी वाले जातकों के लिए आर्थिक पक्ष मजबूत होगा, ब्यावसाइक संसाधिनों में बृद्धी होगी, रुके हुए सरकारी कामकाज संबन होंगे और लाव के इस्किती बनी रहेगी, बौदिक छमत संबन्दित में सफलता मिलेगी और संतान संबन्दी मामलों में सहीयोग मिलता रहेगा, नयायाला यावाद वाद संबन्दित मामले अनकूल रहेगे, धार्मिक भावना में बृद्धी होगी और देवदर्शन के योग बनते हैं, मकर राजिके जातों की सकरियता बनी रहेगी और कारी और जजनाओं में सफलता हासिल होगी, आठिक लाग सामाने रहेगा, मगर स्वभाव में उगरता को नियांपित रफना चाहिए, सासन सब्ता और अजिकारियों का सहीयोग मिलता रहेगा, कारेचेट से संबन्दित या सिच्छा प्रद्योगता में सफलता मिलेगी, अपने स्वास्त पर आवश्चक सावधानी बनाए रखें और वहां सावधानी से चलाएं कुम्हरासी के जातों के लिए आज की शुरुवात भागदवर, उतावलापन, मगरगण विश्वास और सकारातनक मानसिक प्रभाव से होगी, रचनातनक प्रयासों में ब्रिद्धी होगी, नई कार्योजनाओं में कुछ विश्यों पर प्रयास सफल होगी, आर्थिक पक् प्रयापन में सहयोग मिलेगा, सफलता संभावित है, और वयवाहित मामलों के लिए आज का दीन अलकूल रहेगा, वीन रासी वाले जातों की दिनचर्या सामान रहेगी, चंद्रमा के छठ में, और केतु के नक्षत में होने से, तत्मस्चात सुक्र के नक्षत में जाने से मानसिक व्यगरता, नकारात्मक विचारों का पैदा होना और कारेच्षत में लापरवाही की प्रवृत्ती बनी रहेगी, आत्मिश्वास और सक्रियता प्रभावित होने से, रचनात्मा कारियों में बाधा संभावित है, हलाकि सुक संतुष्टी बनी रहेगी, ब्यावसा के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलेंगे, होम नमा सिवाए